Hey everyone, this is Monica and I welcome you to my channel MONIKA ACADEMY. आज की वीडियो में मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ फर्स्ट फ्लाइट बुक से poem number 5 the ball poem by John Berryman. So सबसे पहले मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ पोएम को और ये एक्सप्लेनेशन जो है वो लाइन बाय लाइन होने वाली है। इसके बाद हम डिस्कस करेंगे इसके Poetic Devices को and after that I explain question answers to you. इसके साथ ही मैं आपको बता दूं कि जितना भी आपका टर्म वन का लिटरेचर का सिलेबस है वो मैं कवर करवा चुकी हूँ। अगर आपने वीडियोस नहीं देखी होंगी तो आप चैनल का प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं या फिर आप डिस्क्रिप्शन में लिंक्स को चेक कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं या फिर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है then please do subscribe the channel and also hit the bell icon. तो चलिए शुरू करते हैं पोएम की एक्सप्लेनेशन को।
This is the poem number 5, the ball poem. तो पोएम की एक्सप्लेनेशन से पहले थोड़ा बहुत पोएम के बारे में जान लेते हैं। ये पोएम जो है वो एक बॉय के बारे में है जिसकी बॉल जो है वो गुम हो जाती है। इसके बाद बच्चा जो है वो अपसेट हो जाता है। हालांकि बॉल इतनी भी कॉस्टली नहीं आती कि उसके लिए नई बॉल को ख़रीदना डिफ़िकल्ट हो जाए, ऐसा भी बिल्कुल नहीं है। तो फिर बच्चा इन सब चीज़ों को जानने के बाद भी अपसेट क्यों है, इसी पर पूरी पोएम बेस्ड है। What is the boy now who has lost his ball? What? What is he to do? I saw it go merrily bouncing down the street and then merrily over there it is in the water. तो यहाँ पर पोइट एक ऐसे बॉय के बारे में बात कर रहे हैं जिसकी बॉल जो है वो गुम हो चुकी है। पोइट यहाँ पर इस सब सिचुएशन को देख पा रहे हैं, वो एक ऐसी जगह पे खड़े हैं जहाँ से उन्हें ये सब चीज़ें होती हुई दिखाई दे रही हैं। तो यहाँ पे कह रहे हैं कि what is the boy now who has lost his ball, वो बच्चा अब क्या करेगा जिसकी बॉल जो है वो गुम हो चुकी है। सेकेंड लाइन में फिर से सेम क्वेश्चनिंग जो है वो पोइट कर रहे हैं, what what is he to do, अब वो क्या करेगा जिसकी बॉल जो है वो उससे दूर जा चुकी है, गुम हो चुकी है। I saw it go, ये जो बॉल गुम होने का सारा सीन था ये बेसिकली पोइट ने खुद देखा। वो यहाँ पे कह रहे हैं I saw it go, मैंने उसे जाते हुए देखा। किसको? बॉल को। Merrily bouncing down the street, ball जो थी वो बहुत ही ज़्यादा merrily, what is the meaning of merrily, in a cheerful way, bounce करते हुए, उछलते कूदते, बिल्कुल खुशी से बॉल जो थी वो पहले स्ट्रीट में यानी गली में चली गई। And then merrily over there it is in the water, और उसके बाद खुशी खुशी बाउंस करते हुए उछलते कूदते वो पानी के अंदर जा गिरी। तो स्टेंजा में पोइट ये कहना चाह रहे हैं कि जब तक बॉल बच्चे के पास थी तो वो खुश था, लेकिन जब उसके बाद वो बॉल जो है वो उसके हाथ से छूट गई और जाकर स्ट्रीट में चली गई, उसके बाद पानी में जाकर गिर गई, तो अब जब बॉल उससे गुम हो चुकी है, बॉल उसके पास नहीं है, तो अब बच्चा जो है वो क्या करेगा। No use to say, oh, there are other balls. An ultimate shaking grief fixes the boy as he stands rigid, trembling, staring down all his young days into the harbor where his ball went. सबसे पहले वर्ड मीनिंग देखेंगे। Oh, there are other balls. The word suggests that the loss is not important enough to worry about. तो यहाँ पे oh, there are other balls का मतलब है कि आपका जो लॉस हो गया है वो इतना भी ज़्यादा बड़ा लॉस नहीं हुआ है कि आप उसके लिए इतनी ज़्यादा चिंता करने लग जाओ, मतलब आप उसके लिए इतना ज़्यादा दुख मनाने लग जाओ। फर्स्ट लाइन देखेंगे, no use to say oh there are other balls. तो यहाँ पे पोइट ये कहना चाहते हैं कि अगर हम बच्चे को ये कहेंगे कि तुम्हारे पास और भी बॉल्स पड़ी हुई हैं ऑलरेडी, या फिर नई बॉल्स जो है वो आ जाएंगी, तो इस बात को कहने का कोई भी यूज़ नहीं होगा, क्योंकि बच्चे के लिए उसकी वही बॉल जो है वो इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि उससे उसकी बहुत सारी मेमोरीज जुड़ी है। हो सकता है वो उसकी फेवरेट बॉल हो। तो अगर हम उसे ये कहेंगे कि हम तुम्हें नई बॉल ला कर दे देंगे या फिर तुम्हारे पास तो ऑलरेडी बहुत सारी बॉल्स पड़ी है, तो इस बात का बच्चे के दुख पर जो उसका लॉस हुआ है उस पर कोई असर नहीं होगा। An ultimate shaking grief fixes the boy as he stands rigid, trembling, staring down. Word meanings देखेंगे आप। Shaking grief, sadness which greatly affects the boy. Boy को बहुत ज़्यादा दुख हुआ है, तो शेकिंग ग्रीफ का मतलब है यहाँ काफ़ी ज़्यादा दुख होना। रिजिड, स्टिफ मतलब बिल्कुल अकड़ कर, हार्ड एक जगह पर खड़े हो जाना। तो यहाँ पर पोइट कह रहे हैं कि बच्चे को बहुत ही ज़्यादा दुख हुआ है। अल्टीमेट मतलब जितना ज़्यादा दुख उसे हो सकता था किसी चीज़ के खो जाने का, वो उस बच्चे को हुआ है। Shaking grief fixes the boy, और इतना ज़्यादा दुख हुआ है उसे कि वो दुख उसके अंदर फिक्स हो चुका है। बच्चा बहुत ज़्यादा दुखी है अंदर से। As he stands rigid, trembling, staring down, बच्चा जो है वो एक जगह पर स्टिफ होकर खड़ा हो गया है, मतलब बिल्कुल अकड़ कर खड़ा हो गया है और दुख से वो ट्रेम्बल कर रहा है, मतलब कंपकपा रहा है वो। स्टेयरिंग डाउन, और उसकी नज़रें जो है वो अपनी बॉल पर जो कि पानी में जाकर गिर गई हैं उसको घूर घूर कर देख रही हैं। तो यहाँ पर इन लाइंस में पोइट यही बताना चाह रहे हैं कि बच्चे को बॉल के खो जाने का बहुत बड़ा झटका लगा है, क्योंकि वो एक तरह की शॉक वाली कंडीशन में है, क्योंकि वो रिजिड खड़ा है, हिल डुल भी नहीं रहा है, वो बस एक ही काम कर रहा है कि वो एक जगह पे खड़े होकर बॉल को स्टेयर कर रहा है, उसे घूर घूर कर देख रहा है जो कि पानी में जाकर गिर चुकी है। All his young days into the harbour where his ball went. अब यहाँ पे यंग डेज वो वाले दिन है जब बच्चे के पास बॉल नई नई आई थी और वो उसके साथ खेलता था, तो बेसिकली उसकी बहुत सारी मेमोरी जुड़ी हुई है उस बॉल के साथ। अब वही बॉल कहाँ चली गई है? हार्बर में। हार्बर कहते हैं बंदरगाह को, जहाँ पे शिप वगैरह खड़े रहते हैं। तो क्योंकि बच्चा एक ऐसी जगह पे खेल रहा था जहाँ पर पानी बहुत ज़्यादा पास था, तो उसकी बॉल जो है वो हार्बर में जाकर गिर जाती है। और यहाँ पर पोइट कहते हैं कि सिर्फ उसकी बॉल ही हार्बर में नहीं गिरती, बल्कि उसकी यंग डेज़ की जितनी भी यादें उस बॉल से जुड़ी हुई हैं, उसकी मेमोरीज जो हैं वो सभी भी उस बॉल के साथ साथ ही पानी में चली जाती है। तो यहाँ पे पोइट यही कहना चाह रहे हैं कि बच्चे की यादें उस बॉल से बहुत ज़्यादा जुड़ी हुई है, इसलिए वो शॉक्ड वाली कंडीशन में उस जगह पे खड़ा हुआ है और अपनी बॉल को स्टेयर कर रहा है, मतलब घूर घूर कर उसको देख रहा है। तो अगर आप बच्चे को ये कहकर कंसोल करना चाहेंगे कि कोई बात नहीं, अगर तुम्हारी ये बॉल पानी में गिर गई है तो तुम नई बॉल खरीद लेना, या फिर तुम्हारे पास ऑलरेडी बहुत सारी बॉल्स जो है वो पड़ी होंगी उनसे खेल लेना, तो बच्चा नहीं मानेगा। क्यों? क्योंकि उसे बहुत ज़्यादा दुख पहुँचा है, वो शॉक्ड में है, क्योंकि उसकी वो शायद फेवरेट बॉल रही होगी जिससे वो बचपन से खेलता आया होगा, तो उसे किसी और बॉल में इंटरेस्ट होगा ही नहीं, उसे सिर्फ वही बॉल चाहिए जो कि पानी में जाकर गिर चुकी है। I would not intrude on him a dime, another ball is worthless. Now he senses first responsibility. सबसे पहले वर्ड मीनिंग देखेंगे। Intrude on, here to enter a situation where one is not welcome. किसी पर्सन को उसकी सिचुएशन के बीच में जाके रोकना टोकना या फिर उसे इंटरप्ट करना जबकि वो ऐसा बिल्कुल भी ना चाहता हो। Next is a dime, 10 cents, ये यूएसए की करेंसी है। नाउ फर्स्ट थ्री लाइंस का मीनिंग देखेंगे आप। I would not intrude on him. अब पोइट यहाँ पे कहते हैं कि मैं बच्चे को बिल्कुल भी इंट्रूड यानी इंटरप्ट नहीं करूँगा। जिस सिचुएशन में वो अभी है, बच्चा जो है वो बहुत ज़्यादा दुख में है, तो पोइट कहते हैं कि मैं उसे उस दुख से बाहर निकालने की कोशिश नहीं करूँगा, वो जैसी सिचुएशन में है मैं उसे वैसा ही छोड़ दूंगा। A dime another ball is worthless. अब यहाँ पे पोइट कहते हैं कि अगर मैं उसे 10 सेंट्स दे भी दूँ, 10 सेंट जो है वो बहुत ही आ, कम पैसे हैं एक बॉल को खरीदने के लिए, बहुत ज़्यादा बड़ा अमाउंट नहीं है। अगर वो खर्च कर भी दिया जाए और एक बॉल जो है नई उसे लेकर आया जाए, तब भी वो बच्चे के लिए वर्थलेस है, किसी काम की नहीं है, क्योंकि बच्चे की जो मेमोरीज़ है, उसका जो प्यार है, अटैचमेंट है, वो उस पुरानी बॉल के साथ है जो कि हार्बर में गिर चुकी है। अब नई बॉल अगर आ भी जाएगी तो उसके साथ उसकी वो मेमोरी, जो अटैचमेंट है, वो उस नई बॉल के साथ वापस नहीं आ सकती, तो इसलिए ये उसके लिए वर्थलेस है, बेकार है। He senses first responsibility in a world of possessions. तो पोजेशंस का यहाँ पे मतलब है बिलोंगिंग से, अपनी चीज़ों से, मटेरियल थिंग से। तो बच्चे के लिए यहाँ पे मटेरियल थिंग जो उसकी बिलोंगिंग थी वो क्या थी, उसकी बॉल। तो पहली बार बच्चे ने अपनी बॉल के लिए अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को फील किया है, उसे ये बात समझ आई है कि अगर उसने रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ अपनी बॉल को रखा होता, पानी के पास उसने बॉल के साथ ना खेला होता, तो बॉल जो थी वो पानी में नहीं गिरती, अगर वो पहले ही केयरफुल रहता इस चीज़ को लेके। तो इसलिए पोइट यहाँ पे कहते हैं कि उन्होंने इसलिए ही बच्चे को इंटरप्ट नहीं किया कि उसने अपनी बॉल को कैसे पानी में गिरा दिया, उसे बिल्कुल डांटा नहीं, क्योंकि वो चाहते थे कि बच्चा जो है वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को सीखे, क्योंकि अगर आज उसे ये बात पता नहीं चलेगी तो वो आगे इन फ्यूचर जब बड़ा हो जाएगा तो भी वो ऐसी सिचुएशन से डील नहीं कर पाएगा। People will take balls, balls will be lost always little boy, and no one buys a ball back, money is external. यहाँ पर इन लाइंस में बॉल वर्ड जो यूज़ किया गया है वो यहाँ पे सिग्निफाई कर रहा है रिलेशनशिप को। तो यहाँ पर पोइट बच्चे से कहते हैं लिटिल बॉय, छोटे बच्चे, तुम्हें इस चीज़ को समझना होगा, तुम्हें अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को लेना सीखना होगा, क्योंकि यहाँ इस मटेरियल वर्ल्ड में बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो खो जाती हैं। जैसे तुम्हारी बॉल खो गई, वैसे ही जो तुम्हारे रिलेशनशिप होते हैं इस दुनिया में वो भी खो जाते हैं, तुमसे दूर हो जाते हैं। जैसे तुम्हारी बॉल जो है वो बहुत दूर चली गई, अब वो वापस नहीं आ सकती, वैसे ही हमारे रिश्ते होते हैं, हमारे रिलेशनशिप होते हैं जो कि हमसे बहुत दूर चले जाते हैं और उसके बाद हमें उनके बिना जीना सीखना होता है। जैसे बॉल के बिना अब तुम्हें रहना है, वैसे ही जब तुम बड़े हो जाओगे तब हो सकता है कि ऐसे कुछ लोग हो जिन्हें तुम बहुत ज़्यादा पसंद करते हो, लेकिन वो तुमसे दूर चले जाएंगे और तुम्हें उन लोगों के बिना जीना सीखना होगा। आगे पोइट कहते हैं and no one buys a ball back, money is external. वो कह रहे हैं कि मनी जो है वो एक्सटर्नल चीज़ों के लिए है, जो बाहरी चीज़ें होती हैं दुनिया की, जैसे कि मटीरियल थिंग्स, उनको तुम पैसों से खरीद सकते हो, लेकिन बॉल्स, बॉल्स यहाँ पे सिग्निफाई करता है रिलेशनशिप्स को। तो जो आपके रिश्ते हैं, ऐसे लोग हैं जिन्हें आप बहुत ज़्यादा पसंद करते हो, अगर वो आपसे दूर चले जाएं तो आप उन्हें खरीद के वापस नहीं ला सकते और आप ना ही वो अपनापन वापस लेके आ सकते हो जो एक बार उन लोगों के अंदर से आपके लिए ख़त्म हो चुका है। तो मनी से आप बाहरी दुनिया की चीज़ें खरीद सकते हो, लेकिन अपनापन जो है आप उसे खरीद कर वापस लेकर नहीं आ सकते। तो आपको क्या करना होता है, ऐसे लोगों के बिना जीना सीखना होता है। He is learning well behind his desperate eyes the epistemology of loss, how to stand up, knowing what every man must one day know and most know many days how to stand up. Word meaning देखेंगे आप, डेस्परेट, होपलेस मतलब निराशा। फर्स्ट लाइन में पोइट कह रहे हैं he is learning well behind his desperate eyes. बच्चे की आंखें जो है वो बहुत ही ज़्यादा डेस्परेट है, वो किसी चीज़ को पाना चाह रही है और साथ ही साथ वो होपलेस है, निराशा है उनके अंदर, क्योंकि वो बॉल को वापस पाना चाहता है, लेकिन उसे अच्छे से पता है ये बात कि बॉल उसे अब वापस नहीं मिल सकती। इसलिए पोइट यहाँ पे कह रहे हैं ही is learning, वो सीख रहा है चीज़ों को कि चीज़ें उसके पास आएंगी और उससे दूर चली जाएंगी, और साथ ही साथ उसे अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी का भी एहसास हो रहा है। उसे पता है कि उसके पास बॉल थी और क्योंकि वो केयरफुल नहीं रहा इसी कारण उसकी बॉल जो है वो पानी में चली गई। तो पोइट यहाँ पे ये कहना चाह रहे हैं कि इस इंसिडेंट के बाद बच्चा जो है वो चीज़ों को लेके रिस्पॉन्सिबल हो जाएगा, उसे पता है कि उसे अपनी चीज़ों को संभाल के रखना है, केयरफुल रहना है, और साथ ही साथ जो चीज़ें उससे दूर चली जाएंगी इन फ्यूचर जब भी लाइफ में ऐसा होगा तो उसे ये भी अच्छे तरीके से पता है कि उसे उन चीज़ों के बिना जीना होगा और लाइफ में आगे बढ़ना होगा। वर्ड मीनिंग देखेंगे आप, epistemology of loss, understanding the nature of loss, what it means to lose something. Epistemology of loss का मतलब होता है कि जो लॉस होता है उसके नेचर को समझना कि वो किस तरीके की चीज़ है, and what it means to lose something, और किसी चीज़ को खोना जो है वो क्या होता है। Epistemology, the Greek word episteme means knowledge. तो एपिस्टेमोलॉजी का क्या मतलब है, ये एक ग्रीक वर्ड है एपिस्टीम, जिसका मतलब होता है नॉलेज यानी कि ज्ञान। It comes from a word meaning to understand, to know. तो ये एक वर्ड मीनिंग होता है जिसका मतलब होता है जानना किसी चीज़ को। Epistemology is the study of the nature of knowledge itself. In short में अगर हम इसका मतलब समझे तो जो भी नॉलेज का नेचर होता है यानी जो ज्ञान की प्रकृति होती है उसको समझने के लिए जो स्टडी की जाती है उसको एपिस्टेमोलॉजी कहते हैं। Now lines का मीनिंग देख लेते हैं। The epistemology of loss, how to stand up. आगे पोइट कहते हैं कि जो बॉय है वो भी सीख रहा है कि कैसे जब चीज़ें खो जाती हैं और फीलिंग्स आपके अंदर आती है अपनी चीज़ों के लिए कि नहीं मुझे वो चीज़ वापस चाहिए, उस फीलिंग के खिलाफ कैसे खड़ा होना चाहिए ये बच्चा अभी सीख रहा है, क्योंकि फ्यूचर में उसकी लाइफ में ऐसा उसके साथ बहुत बार होगा कि उसकी लाइफ में दुख आएंगे, तब उसे क्या करना होगा, चीज़ों को एक्सेप्ट करना होगा, उन्हें फेस करना होगा और उस सिचुएशन से हमेशा खड़े होकर उसे लड़ना होगा। तो ये चीज़ें जो है वो बच्चा अभी इसी इंसिडेंट से सीख रहा है कि हर एक सिचुएशन का सामना उसे डट कर करना है। Knowing what every man must one day know and most know many days how to stand up. आगे पोइट कहते हैं कि ये हमारी लाइफ की सच्चाई है जो हर किसी को अपनी लाइफ में सीखनी होती है। हमारी लाइफ में बहुत बार दुख आते हैं जिसके खिलाफ हमको खड़े रहना पड़ता है और हम हमेशा उस लाइफ की सिचुएशन से बाहर आ भी जाते हैं। हमेशा लाइफ में प्रॉब्लम्स नहीं रहती किसी की भी। तो लाइफ की रियलिटी होती है जो हमें झेलनी पड़ती है और हम लोगों के साथ बचपन से ऐसा होता है, छोटी-छोटी लाइफ के इंसिडेंट्स होते हैं जिनसे हम ये सीखते रहते हैं कि हमें कैसे सिचुएशन का सामना करना है और कैसे उस सिचुएशन से बाहर आना है। और उस बॉय ने भी अभी-अभी यही लर्न करना शुरू किया है कि लाइफ में प्रॉब्लम्स आएंगी लेकिन हमें उसका सामना डट कर करना होगा और अपनी लाइफ में मूव ऑन करना होगा। इन लाइन्स को सम अप कर लेते हैं एक बार। पोइट इन लाइन्स में यही कहना चाह रहे हैं कि जो बॉय है वो अभी लर्निंग कर रहा है, वो सीख रहा है। और वो क्या सीख रहा है? एपिस्टेमोलॉजी ऑफ लॉस, कि जो आपकी चीज़ें गुम जाती हैं या आपसे कुछ चीज़ दूर चली जाती है तो आपको कैसे उस सिचुएशन से डील करना होता है, कैसे खड़ा रहना है उस सिचुएशन में आपको। और ये हम सब लोगों की लाइफ की रियलिटी है। हमारी लाइफ में, अ, अप एंड डाउन्स होते हैं, हम सिचुएशन को फेस करते हैं, डील करते हैं और एक टाइम उससे बाहर निकल आते हैं। तो बचपन से ही हम लोगों के साथ ऐसा होता है, छोटी-छोटी प्रॉब्लम्स होती हैं पहले बचपन में हमारी लाइफ में और हम उनसे सीखते हैं कि सिचुएशन से कैसे बाहर निकलना है और फ्यूचर में भी हम ठीक वैसा ही करते हैं। अब बात कर लेते हैं पोएम में यूज़ किए गए Poetic Devices के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे राइम स्कीम के बारे में। पूरी पोएम में कोई भी राइम स्कीम जो है वो फॉलो नहीं की गई है। इसके बाद फर्स्ट लाइन में आपको देखने के लिए मिलेगा एनाफोरा। एनाफोरा क्या होता है? यहाँ पे आपको रिपीटिशन देखने के लिए मिलता है वर्ड्स का, फ्रेजेस का at the beginning of successive sentences. Like line number 1 and 2 में आपको what word जो है वो दो बार दिखाई दे रहा होगा। लाइन नंबर 3 एंड 4 में भी मैरिली वर्ड को रिपीट किया गया है, तो यहाँ पर भी एनाफोरा है। नेक्स्ट आपको सेकेंड लाइन में देखने के लिए मिलेगा repetition. What what is he to do. यहाँ पे व्हाट को दो बार यूज़ किया गया है, अपनी बात पर और ज़्यादा एम्फेसाइज देने के लिए पोइट ने ऐसा किया है यहाँ पर। तो यहाँ पर है repetition. Now next poetic device जो यूज़ किया गया है that is imagery. Line number 3 में आप देखेंगे लिखा गया है मैरिली बाउंसिंग। तो यहाँ पर बात हो रही है बॉल के बारे में। अब एक बॉल जो है वो नॉन लिविंग थिंग होती है, वो मैरिली मतलब खुशी से वो बाउंस नहीं कर सकती, वो वैसे ही बाउंस करती है। तो यहाँ पे पोइट जो है वो हमारी इमेजिनेशन को बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, वो हमें यहाँ पे सोचने के लिए मजबूर कर रहे हैं कि बॉल जो है वो खुशी से उछल रही थी। तो ये यहाँ पर सिर्फ इमेजिनेशन की बात है, तो इसलिए यहाँ पे जो Poetic Device है वो है इमेजरी।
नेक्स्ट जो पोइटिक डिवाइस यूज़ किया गया है वो है enjambment. Line number 2, 3, 6, 7, 8 इनके एंड पर कोई भी पंक्चुएशन मार्क जो है उसको यूज़ नहीं किया गया है, इसलिए यहाँ पर है एंजैबमेंट। सबसे पहले एंजैबमेंट देख लेते हैं। लाइन नंबर 3, 4, 5, 8 एंड 9 इनके लास्ट में कोई भी पंक्चुएशन मार्क यूज़ नहीं किया गया है, इसलिए यहाँ पर है एंजैबमेंट। लाइन नंबर 2 में आपको एलिट्रेशन देखने के लिए मिलेगा। एलिट्रेशन क्या होता है? जब सेम कॉन्सोनेंट साउंड जो है वो रिपीट हो रही होती है वर्ड्स के बिगनिंग में। आप यहाँ पे देखेंगे बाइज, बॉल, बैक, तो बी साउंड जो है वो रिपीट हो रही है, तो यहाँ पर है alliteration. Now line number 6 में आपको रिपीटेशन देखने के लिए मिलेगा। Balls balls will be lost always little boy. तो यहाँ पे बॉल्स को दो बार यूज़ किया गया है और ये बेसिकली पोइट ने इसलिए किया है ताकि वो अपनी बात पर और ज़्यादा एम्फेसाइज कर सके, तो यहाँ पर है repetition. Question number 1, Why does the poet say I would not intrude on him? Why doesn't he offer him money to buy another ball? Poet ऐसा क्यों कहते हैं कि मैं बच्चे को बिल्कुल भी इंट्रूड यानी कि इंटरप्ट नहीं करूंगा, और पोइट बच्चे को कुछ मनी जो है वो ऑफर क्यों नहीं करते जिससे कि वो नई बॉल खरीद सके? Answer is the poet says so because the boy is shaken by the loss of his ball. Poet ऐसा इसलिए कहते हैं कि मैं बच्चे को बिल्कुल भी इंटरप्ट नहीं करूंगा उस सिचुएशन में, क्योंकि बच्चा जो है वो अपने बॉल गुम जाने के कारण बहुत ज़्यादा दुखी है, वो दुख से बिल्कुल हिल चुका है। The poet emphasizes this loss. This loss can't be compensated with any money or anything. तो यहाँ पर पोइट बच्चे के लॉस पर एम्फेसाइज यानी बहुत जोर डालते हुए कहते हैं कि बच्चे का जो लॉस हुआ है उसको आप किसी भी चीज़ से कॉम्पनसेट नहीं कर सकते, मतलब उसकी कमी को आप किसी भी चीज़ को देकर पूरा नहीं कर सकते। बच्चे की बॉल गुम हो चुकी है और बॉल के साथ उसकी मेमोरीज जो हैं वो जुड़ी हुई हैं, तो उसको वही बॉल वापस चाहिए। अगर आप उसको मनी दोगे या फिर इवन आप उसको एक बॉल भी लाकर दोगे तो शायद वो उन चीज़ों से खुश नहीं होगा क्योंकि उसको वो बॉल ही वापस चाहिए। So he doesn't give the boy money, इसलिए पोइट ने बच्चे को कोई भी पैसे जो थे वो नहीं दिए। Question number 2, staring down all his young days into the harbour where his ball went. बच्चा जो है वो स्टेयरिंग डाउन मतलब नीचे अपनी बॉल की तरफ घूर घूर के देख रहा है और उस बॉल के साथ साथ उसके जो बचपन की यादें हैं उस बॉल से अटैच्ड वो भी उस हार्बर में चली गई है। हार्बर कहते हैं बंदरगाह को। तो पानी में बॉल चली गई है और उस बॉल के साथ साथ ही बचपन की जितनी भी यादें उस बॉल से जुड़ी हुई हैं वो भी बॉल के साथ पानी में चली गई हैं। Do you think the boy has had the ball for a long time? क्या आपको लगता है कि बच्चे के पास वो बॉल जो थी वो काफ़ी लंबे समय से थी? Is it linked to the memories of days when he played with it? और यहाँ पर पोएम में जो हमें पोइट ने बताया है कि बच्चे की मेमोरीज जो हैं वो जुड़ी हुई हैं उस बॉल के साथ, तो क्या फिर ये मेमोरीज उन दिनों की मेमोरीज है जब बच्चा जो है वो बॉल के साथ खेला करता था? Answer is yes, the boy had it for a long time. Yes, बच्चे के पास बॉल जो थी वो काफ़ी लंबे टाइम से थी।
It is seen in staring down all his young days. The boy staring into the harbour shows one thing. तो हमें कैसे पता चलता है कि बच्चे के पास बॉल जो थी वो काफ़ी लंबे टाइम से थी? पोएम में लाइन है staring down all his young days. बच्चा जो है वो घूर घूर के नीचे हार्बर में देख रहा है अपनी बॉल को। उस बॉल में क्या था ऐसा जो उसे घूर घूर के देख रहा था? उसकी बचपन के दिनों की यादें थी जब वो उस बॉल के साथ खेला करता था। तो यहाँ पे पोइट कहते हैं कि बॉल के साथ साथ ही उसकी जितनी भी बचपन की मेमोरीज उस बॉल के साथ अटैच थी वो भी पानी में चली गई बॉल के साथ साथ। The boy staring into the harbour shows one thing, और बच्चे का हार्बर में घूर घूर कर देखना सिर्फ एक ही बात को शो करता है। It is that the boy had links to the memories of many days. तो बच्चे का बार बार घूर घूर के हार्बर की तरफ देखना एक ही बात की तरफ इशारा करता है कि काफ़ी सारे दिनों की मेमोरीज जो थी वो बच्चे की उस बॉल से जुड़ी हुई थी, इसी कारण से वो अपनी बॉल को बार बार देख रहा था। Question number 3, what does in the world of possession mean? तो यहाँ पे आपको मतलब बताना है in the world of possessions का। पोजेशंस का मतलब मैं आपको ऑलरेडी पोएम की एक्सप्लेनेशन में भी क्लियर कर चुकी हूँ। इसका मतलब होता है बिलोंगिंग से, आपकी मटेरियल, uh, वर्ड से, मटेरियल थिंग से। Answer is it means the world of materialism. तो यहाँ पे जो in the world of possession का मतलब है वो यहाँ पे मटेरियल वर्ल्ड से है, मतलब जो भौतिकवाद की दुनिया होती है जिसमें मटेरियल थिंग्स आपको मिलती हैं। In it one's possessions carry importance, और जो ये मटेरियल वर्ल्ड होता है यहाँ पे जो आपके, अ, पोजेशंस होते हैं, जो भी आपकी संपत्ति होती है उसकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है। फॉर एन एग्जाम्पल, आपके पास घर है, आपके पास आपका मोबाइल फ़ोन है, आपकी कार है, तो ये सारी मटेरियल थिंग्स हैं और ये कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में इंपॉर्टेंस रखती हैं। It is also of consumerism. Consumerism को हिंदी में कहते हैं उपभोक्तावाद। तो कंज्यूमरिज्म को आप ऐसे समझ सकते हो कि ये एक ऐसी प्रवृत्ति है जिसमें आप ये बिलीव करते हो कि जितनी मटेरियल वर्ल्ड की थिंग्स आपके पास होंगी, मतलब जितनी भी मटेरियल थिंग्स आपके पास होंगी उतने ही ज़्यादा आप खुश रहोगे, उतना ही ज़्यादा आपको सुख जो है वो इस लाइफ में मिलेगा। Question number 4, do you think the boy has lost anything earlier? Pick out the words that suggest the answer. क्या आपको लगता है कि बच्चा जो है वो इससे पहले भी कोई चीज़ गुम कर चुका है? और जो वर्ड्स ये आपको सजेस्ट करते हैं वो आपको बताने हैं यहाँ पर। Answer is no, it seems that the boy had not lost anything earlier. नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता कि बच्चे ने इससे पहले कभी भी कोई चीज़ गुम की हो। The words that suggest so are he senses first responsibility in a world of possessions. तो जो वर्ड्स हैं हमें ये सजेस्ट करते हैं कि बच्चे ने इससे पहले कभी कोई चीज़ गुम नहीं की, वो है he senses first responsibility in a world of possessions. तो बच्चे ने पहली बार वर्ल्ड ऑफ पोजेशन यानी इस मटेरियल वर्ल्ड में अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को फील किया है। उसने ये चीज़ समझी है कि उसके पास एक बॉल थी और उसको उसके साथ केयरफुली खेलना चाहिए था।
अगर वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझता और केयरफुली बॉल के साथ खेलता तो बॉल उसके पास रहती, लेकिन उसने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को अच्छे से पूरा नहीं किया, इसलिए बॉल जो है वो उससे गुम हो गई। Question number 5, What does the poet say the boy is learning from the loss of the ball? Try to explain this in your own words. तो पोइट क्या कहना चाह रहे हैं कि बच्चा जो है वो बॉल के गुम हो जाने से लर्न कर रहा है, सीख रहा है, तो इसको आपको एक्सप्लेन करके बताना है अपने वर्ड्स में। Answer is, the poet says that the boy is learning the nature of the loss. हमने पूरी पोएम पढ़ ली है, हमने उसमें अच्छे से ये चीज़ को समझ लिया है कि नेचर ऑफ लॉस क्या होता है। तो पोइट यहाँ पर कह रहे हैं कि बच्चा जो है वो नेचर ऑफ लॉस को लर्न कर रहा है, अभी वो सीख रहा है कि जब कभी कोई चीज़ गुम हो जाती है तो कैसे आपको उस सिचुएशन में खड़े रहना है, कैसे आपको उस सिचुएशन से डील करना है, उसको फेस करना है और उस सिचुएशन से बाहर आना है। हम सब लोगों के साथ लाइफ में ऐसा ही होता है। It is in the loss of the ball. और ये सीख उसे कैसे मिल रही है? जब उसने अपनी बॉल को गुम कर दिया तब उसने सीखा कि जब कोई चीज़ आपसे दूर हो जाती है और वो भी आपकी फेवरेट चीज़ वो आपसे दूर हो जाती है तो आपको उसके बिना रहना पड़ता है, आपको मूव ऑन करना पड़ता है। Actually the boy is shaken in the loss. जब बॉल बच्चे से गुम हो गई थी तो वो अंदर से बहुत ज़्यादा टूट गया था। Now he tries to understand its emotional implication. और अब जब बच्चे से बॉल गुम हो चुकी है तो अब बच्चा क्या सीख रहा है? वो इमोशनल इम्प्लीकेशन सीख रहा है। मतलब एक फीलिंग आती है आपके अंदर कि आपकी जो चीज़ गुम हो गई है वो आपको वापस चाहिए, लेकिन आपको उस फीलिंग के खिलाफ लड़ना होता है, क्योंकि आपको अच्छे से पता है अंदर ही अंदर ये बात कि बॉल जो है वो अब वापस नहीं मिल सकती। तो आपको उस सिचुएशन में खड़े रहना है और उसको फेस करना है और फिर उसके बाद उस सिचुएशन से बाहर निकलना है। तो ये सारी जो इमोशनल चीज़ें हैं, जो उस बॉल के साथ बच्चे का कनेक्शन है, इन सब चीज़ों से बाहर निकलने की वो कोशिश कर रहा है और इन चीज़ों को वो समझने की भी कोशिश कर रहा है, क्योंकि बच्चे के लिए ये फर्स्ट एक्सपीरियंस है, पहली बार उसके साथ ऐसा हुआ है कि उसकी कोई फेवरेट चीज़ जो है वो उससे दूर चली गई है।
So this is all about the poem. Thank you for watching this video. I hope video आपको अच्छा लगा होगा, हेल्पफुल लगा होगा। सो प्लीज़ लाइक कीजिएगा वीडियो को। आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने क्लासमेट्स के साथ शेयर भी कर सकते हैं। And if you have any query related to any chapter, any topic, then please let us know through the comment section and we will definitely get back to you as soon as possible. Bye bye and take care.